शुक्र है इस मूवी ने निराश नहीं किया। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ एक्सट्रैक्शन की, जो अभी 24 अप्रैल को रिलीज़ हुई है नेटफ्लिक्स पे, जिसे डायरेक्ट किया है सैम हारग्रेव ने और इसके अंदर कास्ट है Chris Hemsworth, Randeep Hooda, Pankaj Tripathi और Rudhraksh जायसवाल। कहानी पर आते हैं, एक ड्रग माफिया है मुंबई का, जिसका नाम है ओवी महाजन सीनियर। तो उसका एक बेटा है ओवी महाजन जूनियर, तो ओवी सीनियर और ओवी जूनियर ऐसे। तो ओवी जूनियर का किडनैप एक इंटरनेशनल ड्रग माफिया का, ड्रग माफिया का कोई पता नहीं कौन होता है, वो कर लेता है और उसे किडनैप करके ढाका ले जाता है, बांग्लादेश, बांग्लादेश यानी ढाका लेके चला जाता है वहाँ पे। तो उसको बचाने के लिए एक इंसान को बुलाया जाता है जो अकेला वही कर सकता है, जिसका नाम होता है टायलर, जिसे प्ले किया है Chris Hemsworth ने। टायलर की एक पूरी अपनी एक टीम है जो ऐसे काम करती है, पैसे लेकर किसी को बचाती है, किसी को मारती है, इनके ये काम होते हैं। तो उनको काम दिया जाता है कि वो बच्चे को बचाए, तो टायलर बच्चे को बचा लेता है और जब वो बच्चे को बचाकर अपनी टीम की तरफ आ रहा होता है तब उनकी टीम को पता चलता है कि उनके साथ धोखा हुआ है और अभी तक उनको पैसे नहीं दिए गए। और इस बीच में जो टायलर की मदद करने के लिए जो अपने साथ साथी लेके गया होता है तो उनको भी मार दिया जाता है। ओवी जूनियर के पिता ओवी सीनियर अब इस टीम को रुपए नहीं देना चाहते थे, वो चाहते थे अब जो ओवी जूनियर है उसको बिना रुपयों के ही मुंबई वापस ले आए। तो इसके लिए ओवी सीनियर अपने एक आदमी को, जिसे संजू, जिसे प्ले किया Randeep Hooda ने, वो उनको भेजता है। Randeep Hooda मतलब संजू जो है वो ओवी सीनियर के लिए काम करता है और उसी की देखरेख में ओवी जूनियर को रखा गया था। लेकिन बावजूद इसके उसका किडनैप हो जाना, इसलिए उसे वहाँ भेजा जाता है ढाका में, और अगर वो नहीं गया तो उसके परिवार को मार दिया जाएगा, उसके बच्चे को ख़त्म कर दिया जाएगा। तो ये जो धमकी मिलती है तो Randeep Hooda यानी संजू ना चाहते हुए भी ओवी जूनियर को बचाने के लिए ढाका जाता है और अब वो टायलर के बीच में आ जाता है कि अब उसे बच्चा चाहिए। देखो, शुरू में कहानी मुझे इतनी इंटरेस्टिंग नहीं लगी थी, लेकिन जब इसके साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया, मतलब कुछ एक मिनट, पंद्रह दस मिनट के बाद, तो इस, इस मूवी में इंटरेस्ट अपने आप बनने लग गया था। इसमें टायलर की एक स्टोरी दिखाई गई है कि उसके बेटे की मौत हो जाती है कैंसर के कारण जब वो छः साल का था। तो जब उसकी टीम कहती है कि हमें धोखा मिला है और इस बच्चे को यहीं मार दो क्योंकि अब कोई इसके रुपए नहीं देने वाला, तो टायलर उस बच्चे को नहीं मार पाता क्योंकि उसको अपने उस बच्चे की याद आ रही होती है। तो ना तो इस बच्चे को मार पाता है, ना ही उसे अकेला छोड़ पाता है। अब वो ढाका में इस बच्चे के साथ इधर उधर भटक रहा है, जबकि उसके पीछे ढाका की सारी पुलिस, सारी फौज, सारे के सारे गुंडे सभी के सब उसके पीछे पड़े हैं, क्योंकि जो इंटरनेशनल जो डॉन है, इंटरनेशनल जो ड्रग डीलर है, उसके हाथ में सब कुछ कंट्रोल है, वो सारी पुलिस को कंट्रोल कर रखा है उसने, सारी आर्मी को कंट्रोल कर रखा है उसने, सारे ही सब गुंडों को उसने, यानी इवन छोटे छोटे बच्चों को उसने गन दे रखी है, सब के सब टाइलर और उस बच्चे को मारने के लिए उसके पीछे पड़ जाते हैं। तो अब टाइलर को कोई और रास्ता नज़र ना आते हुए उस वो संजू को कॉल करता है, उससे हाथ मिलाता है और कहता है कि अब मुझे रुपए नहीं चाहिए, बस इस बच्चे को वापस अपने इसके घर ले जाओ, क्योंकि उसका कहीं ना कहीं उसके साथ कनेक्शन हो जाता है कि अब वो बच्चे को मारना नहीं चाहता। देखो इसकी जो लास्ट में जो फाइट होती है वो इमोशनल कर देती है। पूरी मूवी जो है इसमें एक्शन से भरी हुई है। काफ़ी सारे जो ऐसे व्यूअर्स होंगे जिनको कहानी से मतलब होता है, जिनको ऐसी इंटरेस्टिंग कहानी देखनी थी, देखो मेरे हिसाब से उनके लिए थोड़ी बहुत निराशा हो सकती है, लेकिन जिनको ये एक्शन देखना था उनकी उम्मीदों पे खरी उतरती है। फ़िलहाल मैं इसमें कोई कहानी नहीं खोजने बैठा था, मुझे इसमें एक्शन ही की उम्मीद थी और जो मुझे भरपूर इसमें देखने को मिला। जो इसके अंदर फाइटिंग सीन है वो काफ़ी ज़्यादा रियल रखे गए हैं, ढाका की रियलिस्टिक लोकेशन दिखाई गई है। Randeep Hooda सर की बात करें तो उनका काम काफ़ी ज़बरदस्त है, उनको कोई छोटा मोटा रोल नहीं दिया गया कि भाई हाँ पाँच एक मिनट का, उनको पूरा एक वेटेज दिया गया है। हाँ, Pankaj Tripathi जी को एक छोटा सा रोल उनको एक जेल में दिखाया गया कुछ एक मिनट के लिए, वहाँ जब उनसे बात की कर रहा था संजू जब उनसे बात कर रहा था तो एक छोटा सा रोल ही उनको दिया गया है। ये पूरी मूवी आपको बांध कर रखने वाली है, बोर कहीं फील नहीं करने वाली, इवन आपके इंटरेस्ट को भी मतलब कायम रखेगी, लास्ट तक आप देखना चाहोगे कि क्या हो रहा है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा eight out of ten star. अगर आप लोगों ने ये देखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको कैसे लगी। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।